हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम है हनुमान और आप देख रहे हैं study with HP Swami official YouTube channel. So friends, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है। इस वीडियो में हम आपके लिए बहुत सारे बम्पर भर्ती का नोटिफिकेशन लेके आ चुके हैं। सो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। सो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। इसमें स्टेप बाय स्टेप हम आपको जो पंद्रह प्रकार के वैकेंसियों की जानकारी देने वाले हैं, जिसमें अकाउंटेंट ऑफिसर के है, फोर्थ ग्रेड के, यानी एक तरह से बात की जाए प्रिंसिपल से लेके पियोन तक की वैकेंसीज काफ़ी सारी इसमें आ चुकी है। सो Stenographer की भी काफ़ी सारे पद इसके अंदर जो आ चुके हैं। सो दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। दोस्तों, अभी आपका समय खराब नहीं करते, आपको फटाफट राष्ट्र, राष्ट्रीय इंफॉर्मेशन सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान की ओर से आई लेटेस्ट भर्ती की जानकारी देने वाले हैं। सो दोस्तों, नंबर एक पे बात करते हैं आपकी इस भर्ती के बारे में, यानी फाइनेंशियल कंट्रोलर की। सो दोस्तों, फाइनेंशियल कंट्रोलर की एक वैकेंसी आर की है, जो जनरल की है, जो इन्होंने साफ साफ दे रखा है। सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम यहाँ पे दे रखी है इन्होंने, जो आपको देखने को मिल रहा है, यानी अठहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये से लेके दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है। सो दोस्तों, इस फॉर्म की जो आपकी ओपनिंग डेट है बीस छः दो हज़ार बाईस से लेके आप उन्नीस सात दो हज़ार बाईस तक साढ़े पाँच बजे शाम तक अप्लाई कर सकते हैं। यानी आपको जो है मिनिमम एक महीने का समय दिया गया है, उन्नीस जुलाई दो हज़ार बाईस तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों, अगर बात करें फाइनेंशियल कंट्रोलर की, तो इसके अंदर आपसे ग्रेजुएशन मांगा गया है। अगर आपने किसी भी संस्थान से ग्रेजुएशन कर रखा है सो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और आप इसमें जो है पचास साल तक अप्लाई कर सकते हैं, वो भी इन्होंने साफ साफ दे रखा है। सो दोस्तों, अब नेक्स्ट बात करते हैं आपकी एडमिनिस्ट्रेशन कम फाइनेंस ऑफिसर की। सो दोस्तों, इसकी आपके लिए दो वैकेंसी आ रखी है, दोनों जनरल की है। सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम आपको देखने को मिली है। आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। आपसे यहाँ पे जो है पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा गया है। सो दोस्तों, अगर आपने किसी भी एनी बैकग्राउंड के अंदर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है सो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट थर्ड पे बात करते हैं फाइनेंस ऑफिसर की। सो दोस्तों, इसकी एक वैकेंसी आ रखी है, आपसे जो है ग्रेजुएशन मांगा गया है, यानी ग्रेजुएशन अगर आप फाइनेंस में जाना चाहते हैं आपका ग्रेजुएशन जो है अकाउंट्स के अंदर होना चाहिए, यानी अगर आपने बी कॉम, एम बी ए या एम कॉम कर रखे तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब नंबर फोर्थ पे बात करते हैं असिस्टेंट डायरेक्टर फाइनेंस की। सो दोस्तों, इसकी भी आपकी एक वैकेंसी आ रखी है, जो इन्होंने साफ साफ दे रखी है। आपसे यहाँ पे ग्रेजुएशन मांगा गया है। अगर आपने एनी बैकग्राउंड, अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है वो भी साठ प्रतिशत के साथ। सो दोस्तों, आप फाइनली इसमें अप्लाई कर सकते हैं और सैलरी आपको बहुत ही हैंडसम देखने को मिल रही है। आप यहाँ पे जो है चालीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। अब नंबर फाइव पे बात करें असिस्टेंट डायरेक्टर एडमिशन की। सो दोस्तों, असिस्टेंट डायरेक्टर की यहाँ पे तीन पोस्टें आर की है, दो जनरल के, एक ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के। सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक देखने को मिल रही है। और दोस्तों इसमें आपसे ग्रेजुएशन मांगा गया है, आपके ग्रेजुएशन के अंदर साठ प्रतिशत होने चाहिए, सो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो खत्म होने से पहले एक बार आपको बता दूं, आप वीडियो को देख लेते हैं पर वीडियो को लाइक नहीं करते। सो दोस्तों आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त होती रहे। सो दोस्तों नंबर सिक्स पे बात करते हैं सीनियर असिस्टेंट अकाउंट्स की। इसकी दो वैकेंसी आ रखी है, एक ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए, दूसरी जनरल कैंडिडेट्स के लिए। सो दोस्तों सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम यहाँ पे देखने को मिली है, चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये आपकी सैलरी रहने वाली है। ग्रेजुएशन आपसे मांगा गया है और आप तीस साल तक इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों आपका यहाँ पे जो है रिटन टेस्ट होने वाला है, सभी वैकेंसी में आपका रिटन टेस्ट होगा, देन आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा, आपका जो है मेंटली एक टेस्ट भी होगा, आपका रिटर्न अगर है रिटर्न होगा, अगर मेन आपका है तो मेन भी होगा। सो दोस्तों नंबर सेवन पे बात करें असिस्टेंट की, तो असिस्टेंट की यहाँ पे पांच पोस्ट आ रखी है, तीन जनरल की और दो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स की। सैलरी आपको बहुत ही हैंडसम यहाँ पे देखने को मिल रही है और आपसे इसमें जो है ग्रेजुएशन मांगा गया है। सो दोस्तों अगर आपके पास भी है ग्रेजुएशन की तो आप डिग्री तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों इसका जो संपूर्ण ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, आप वहां से आसानी से इस फॉर्म को जो है फिल कर सकते हैं और उससे पहले इस नोटिफिकेशन को दोस्तों एक बार जरूर रीड कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट नंबर एट पे बात करते हैं Stenographer की। सो दोस्तों Stenographer की सात वैकेंसी आ रखी है जो बम्पर भर्ती है दोस्तों इस राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान के अंदर, और सात पोस्टें जो है जनरल की, आप कोई भी कैंडिडेट इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम यहाँ पे देखने को मिल रही है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये आपकी सैलरी रहने वाली है। आपसे यहाँ पे ग्रेजुएशन मांगा गया है और साथ ही साथ दोस्तों आप Stenographer के लिए अप्लाई करते हैं तो आपसे यहाँ पे जो शॉर्ट हैंड भी आनी चाहिए, यानी सौ वर्ड पर मिनट आपकी अंग्रेजी में स्पीड होनी चाहिए, वहीं अस्सी वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी में स्पीड होनी चाहिए। सो दोस्तों अगर आप Stenographer की तैयारी करते हैं और आपकी स्पीड भी है अस्सी वर्ड पर मिनट, सो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करें आपकी Stenographer में जॉब लोकेशन की, तो जॉब लोकेशन आपकी जो है गोरखपुर, अजमेर और औरंगाबाद और अगरतला, रोपार, काफ़ी इन्होंने जो है कुल वैकेंसी के पोस्ट के वाइज यहाँ पे इन्होंने छः स्थान दे रखे हैं, आपका कहीं भी जो है जॉब लोकेशन रह सकता है। सो दोस्तों नंबर नाइन पे बात करते हैं जूनियर असिस्टेंट के बारे में। सो दोस्तों जूनियर असिस्टेंट की इसमें पांच वैकेंसी आ रखी है, सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम है, आपसे ग्रेजुएशन मांगा गया है, अगर आप भी तैयारी करते हैं, अगर आपके पास ग्रेजुएशन है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नंबर दस पे बात करते हैं साइंटिस्ट ग्रेड डी के बारे में। सो इसकी तीन पोस्टें आ रखी है, सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम है, अठहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये से लेके दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये आपकी सैलरी रहने वाली है। और नंबर दो सौ अब इलेवन पे बात करते हैं आपकी साइंटिस्ट सी के बारे में।
सो इसकी दो वैकेंसी आ रखी है। सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम है। इसमें आपसे जो है दोस्तों ग्रेजुएशन मांगा गया है। अगर आपने बी ई, बी टेक या एम टेक कर रखा है आपने, वो भी कंप्यूटर के अंदर या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर, सो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ट्वेल्व पे बात करते हैं टेक्निकल असिस्टेंट के बारे में। सो टेक्निकल असिस्टेंट की यहाँ पे चौबीस वैकेंसी आ रखी है दोस्तों। Stenographer के बाद सबसे जो बड़ी वैकेंसी है उससे पहले सो दोस्तों इसकी टेक्निकल असिस्टेंट के, वो भी सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट, इसकी चौबीस वैकेंसी आ रखी है। आपसे ग्रेजुएशन मांगा गया है, अगर आपने रेगुलर इसमें अगर बी ई, बी टेक या एम टेक वगैरह कर रखा है सो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब नंबर जो है थर्टीन, थर्टीन पे बात करते हैं लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट की। सो दोस्तों लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट की यहाँ पे एक वैकेंसी आ रखी है। सैलरी आपको बहुत ही हैंडसम देखने को मिल रही है। साथ ही साथ दोस्तों आपसे यहाँ पे जो है एक्सपीरियंस मांगे है वो भी दो साल का, और ग्रेजुएशन आपकी मांगे गई है। और साइंस के अंदर या आपने लाइब्रेरियन का कोर्स कर रखा है दोस्तों, वो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों आपकी बहुत ही हैंडसम सैलरी यहाँ पे जो रखी गई है। अब नंबर फोर्टीन पे बात करते हैं टेक्निकल असिस्टेंट के बारे में। सो दोस्तों टेक्निकल असिस्टेंट की कुल सात वैकेंसीज आ रखी है, जिनमें कैटेगरी वाइज आप इन पोस्टों को देख सकते हैं। सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम यहाँ पे देखने को मिली है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये, जो एक अपने आप में बहुत बड़ी सैलरी होती है। सो दोस्तों आप यहाँ पे जो ग्रेजुएशन मांगा गया, अगर आपके पास भी है ग्रेजुएशन तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब नंबर फिफ्टीन पे बात करते हैं जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के बारे में। सो दोस्तों इसकी दो वैकेंसी आ रखी है। ये आपकी सैलरी बहुत ही हैंडसम रखी गई है। आपसे इसमें जो B C A, B, B S C या ऐसी कोई अगर आपके पास इक्वली कोई ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों अब नेक्स्ट बात करते हैं आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। अगर आप वो भी अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके भी, यानी आपका जो सिटीजनशिप है, आपका जो नॉलेज है, आपका जो जो आपके जो सर्टिफिकेट है इन जो आपके इंडियंस के वगैरह के, सो दोस्तों आपको वो सारे इसमें लगाने हैं। और अब नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, अगर मैं सारे पॉइंट्स बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। आप वीडियो को पॉज करके इन पॉइंट्स को रीड कर सकते हैं या इस नोटिफिकेशन को वीडियो से प्राप्त कर सकते हैं, वहां से आप आसानी से इन पॉइंट्स को जो है रीड कर सकते हैं। दोस्तों आपको उन्नीस सात दो हज़ार बाईस से पहले एक बार आपको अप्लाई करना है, इनमें नहीं आपकी जो है लास्ट डेट कभी भी निकल सकती है। सो दोस्तों अप्लाई केवल आपको ऑनलाइन मोड में ही करना है। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जो संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों आपके एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, यानी कैटेगरी वाइज इन्होंने फीस को बांट रखा है। अगर आप एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स या आप वुमेन्स हैं सो दोस्तों आपके लिए एप्लीकेशन फ़ीस चार सौ रुपये रखी गई है। और अगर आप जनरल या अदर कैंडिडेट्स जैसे जनरल ओ बी सी अगर आप कैंडिडेट्स हैं तो आपके लिए फ़ीस जो है फॉर्म फीस यहाँ पे आठ सौ रुपये रखी गई है। और दोस्तों आप लेवल आर एस छियालीस सौ पे ग्रेड पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं आपकी फीस जो फॉर्म फीस तीन सौ रुपये और छः सौ रुपये रखी गई है। यानी आप ग्रेड पे चौपन सौ के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी ये इनकी जो फीस रहने वाली है। वहीं अगर आप छियालीस सौ ग्रेड पे वाली अगर आवेदन करते हैं तो ये आपकी जो है यहाँ पे एप्लीकेशन फीस रहने वाली है।
सो दोस्तों, अप्लाई करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। सो दोस्तों, आप संपूर्ण जानकारी जो कैसे आपका एग्जाम सेंटर होगा, क्या क्या आपके टॉपिक्स रहने वाले हैं, वो भी आप संपूर्ण वीडियो के अंत तक देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। और ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों इसकी जो नोटिफिकेशन है वो आप आसानी से इसको जो डाउनलोड कर सकते हैं, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने डाल के। दोस्तों आज के लिए धन्यवाद और ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।